नमस्कार, मैं subodh mandal आज आप लोगों के सामने बिहारी रत्नाकर का चालीसवां दोहा व्याख्या के लिए, विश्लेषण के लिए लेकर उपस्थित हुआ हूँ। बिहारी रत्नाकर का चालीसवां दोहा जो है वह इस प्रकार है। देह दुल्हिया की बढ़े, देह दुल्हिया की बढ़े, ज्यों ज्यों जोबन ज्योति, त्यों त्यों लखी सौतियें, बदन मलिन दुति होती। देह मतलब शरीर, दुल्हिया, दुल्हिया मतलब दुल्हन, और यह दुल्हन जो है नवयौवना मुग्धा है। यह दुल्हन जो है नवयौवना है, मुग्धा है। ज्यों ज्यों जैसे जैसे जोबन ज्योति, यौवन की सुंदरता, यौवन का सौंदर्य, त्यों त्यों उसी प्रकार वैसे वैसे लखी देखकर सौतियें, सौतीनों का या सौतनों का, दोनों ही शब्द चलते हैं, सौतीन और या सौतन, जो भी यहाँ बहुवचन में है, सौतीनों का या सौतनों का जो है बदन, बदन मतलब मुख, संस्कृत का है वदन, और वदन मतलब मुख। मलिन मतलब फीका, उदास, दुति रंग होती, होता चला जाता है। नवयौवना मुग्धा दुल्हन है और इसके यौवन सुंदरता के विषय में इसकी सखियां जो हैं, सहेलियां जो हैं, आपस में हंसी खुशी बात कर रही हैं और वह वे सब कहती हैं कि देह दुल्हिया की बढ़े ज्यों ज्यों जोबन ज्योति। दुल्हन के शरीर में दुल्हन के शरीर में जिस प्रकार वृद्धि होती जा रही है और उसी प्रकार उसके यौवन की सुंदरता भी बढ़ती जा रही है। नवयौवना मुग्धा दुल्हन के शरीर में जिस प्रकार जैसे जैसे यौवन की सुंदरता की वृद्धि होती जाती है, वैसे वैसे सौतीनों द्वारा उसकी सुंदरता के आधिक्य को देखे जाने पर इन सौतनों का मुख, इन सौतनों के मुख का रंग जो है वह मलिन होता जाता है, फीका पड़ता जाता है, उदास होता जाता है। यह है। जैसे जैसे दुल्हन की देह में यौवन की सुंदरता की वृद्धि होती जाती है, वैसे वैसे सौतीनों द्वारा देखी जाकर उनका जो मुख जो है और उनके मुखों का रंग जो है मलिन होता जाता है, उदास होता जाता है, फीका होता जाता है। इस दोहे में ज्योति होती में अंत्यानुप्रास अलंकार है या तुकालंकार है और उल्लास अलंकार इस दोहे में है, उल्लास अलंकार है। तो यह हमने देखा है, आ, समझा है। बहुत बहुत धन्यवाद।